सो हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सभी? उम्मीद करता हूँ शानदार होंगे। हमने जो Synonyms Antonyms की सीरीज चलाई थी उसकी 10-11 क्लासें ऑलरेडी हो चुकी हैं। ये जो क्लास है, इससे पहले जो क्लासें हो चुकी है उनको जाके देखना है, नोट डाउन करना है, याद कर लेना है और इस क्लास, इस क्लास को भी डाउनलोड कर, आपको पूरा नोट डाउन कर लेना है। इसके बाद जब आप परीक्षा देने जाएंगे तो कुछ भी शेष नहीं बचेगा, क्योंकि ये इतने शानदार मैंने Synonyms Antonyms को रखा है कि इसके बाहर कुछ जाएगा ही नहीं, ठीक है। व्यापम, एसएससी, रेलवे, कोई भी एग्जाम आप तैयारी कर रहे हो, बैंकिंग, इससे बाहर एमसीक्यूज नहीं जाएंगे क्योंकि इसमें मैंने पूरा कवर कर लिया है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं सेशन को without waste of any time. और डियर स्टूडेंट्स, मैंने जैसा कहा है आपको पूरा करना पड़ेगा, मतलब हर वीडियो को आपको अच्छे से देखना है, यूट्यूब में सब अपलोडेड हैं और देखने के बाद उसको देखना बस नहीं है, नोट डाउन करना है और आपको पढ़ना है, ठीक है, लर्न कर लेना है। जैसे मैंने यहाँ पे एक शब्द बताया आपको, डिलेक्टेबल। डिलेक्टेबल का जो Synonyms होगा वो ये वाला वर्ड आपका Synonyms होगा और ये जो इधर लिखे हुए शब्द हैं ये Antonyms होंगे। जो पेन राइटिंग में है वो Antonyms हैं, जो कंप्यूटर राइटिंग में है वो Synonyms हैं, ठीक है। ये मैं इसलिए भी आप लोग को बता रहा हूं क्योंकि ये परीक्षा में आपके आएंगे ही आएंगे, 5 नंबर कम से कम, ठीक है। तो यहाँ पे डिलेक्टेबल मतलब होता है सुहावना। एडोरेबल, एडोरेबल मतलब क्या होता है? एडोरेबल मतलब होता है जो मन को भाए। एलूरिंग, एलूरिंग मतलब भी जो मन को प्रसन्न रखे। स्कलेंट, टेस्टी, चार्मिंग, ये सब जो है वो डिलेक्टेबल मतलब सुहावना के Synonyms हैं। इसके Antonyms क्या होंगे? तो जैसे बोरिंग हो गया, अनप्लीजेंट हो गया, डल और टेस्टलेस हो गया, घैस्टी हो गया। तो ये जो वर्ड हैं ये सब क्या हैं, इस सुहावना के उल्टे हैं। कैसे? बोरिंग मतलब जो मन को ना भाए, अनप्लीजेंट जो मन को ना भाए, डल, डल जो मतलब एकदम धीमा धामा हो, टेस्टलेस जिसमें स्वाद ही ना हो, घासटी मतलब एकदम बर्बाद। तो ये सब क्या है, सुहावना के Antonyms हैं, ठीक है। तो Synonyms इधर याद करना है, Antonyms इधर याद करना है। चलते हैं ऑब्ली ऑब्लिवियन में। ऑब्लिवियन मतलब होता है विस्मृति। <clears throat> विस्मृत मतलब जो चीज हमें समझ अ, अ, भूल जाती हैं उसको हम बोल सकते हैं, ठीक है। तो जैसे डार्कनेस हो गया मतलब अंधकार में, ब्लैंकनेस मतलब जो खाली हो गया हो मतलब भूल गया हो, सेंसलेसनेस मतलब जो सेंसलेसनेस मतलब सेंस ही ना हो मतलब अगेन खाली, ठीक है। स्टफेक्शन मतलब आपका होता है खाली, ठीक है। आ, मतलब कह सकते हैं आपकी भूला भटका हुआ, ठीक है। स्टू, स्टूपर मतलब ही भूला भटका या कह सकते हैं बेकार, ठीक है। इनसेंसिबिलिटी मतलब भी होता है बिना दिमाग के, ठीक है। अनकॉन्सनाई अनकॉन्शियस मतलब भी होता है आपका जो बिना दिमाग के नहीं जल्दीबाजी में लोग बोल देते हैं, उसको अपन कह सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे मेमोरी मतलब अब इसका उल्टा ओब्लिवियन मतलब स्मृति, तो इसका स्मृति मतलब मेमोरी, ठीक है।
अवेयरनेस मतलब जागरूकता, रिमेम्बरेंस मतलब क्या होता है, जो याद रहे, अलर्टनेस मतलब अगेन किया अलर्ट रहना, ठीक है, रिकॉल रहना। तो ये जो वर्ड है ना, ये सब क्या है आपके ऑब्लिवियन के एंटोनिम्स ये हो गए, synonyms ये हो गए। इसको इस तरह से भी आप याद रख सकते हैं कि ऑब्लिवियन एक निगेटिव वर्ड है, तो इसके synonyms सब निगेटिव ही निगेटिव आएंगे। और जो ये है आपका, ये Antonyms है, ठीक है। तो Antonyms जो होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव पॉजिटिव होगा। क्यों पॉजिटिव हो? क्योंकि हमारा जो वर्ड है वो निगेटिव है, ठीक है। नेक्स्ट वर्ड पे हम चलते हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा है क्लैंडेस्टाइन, ठीक है। क्लैंडेस्टाइन मतलब क्या होता है, गुप्त, ठीक है, कोई चीज जो किसी को ना पता चले, जैसे कंसील्ड, ठीक है। कंसील्ड मतलब क्या होता है, अगेन छुपा हुआ, छुपा हुआ, ठीक है। स्टील, स्टील थी मतलब चुराया हुआ, अब चुराएंगे तो बाहर तो रखेंगे नहीं, छुपा के ही रखेंगे। सेक्रेट, सेक्रेट मतलब छुपा के रखना है, दबा के रखना है, किसी को बताना नहीं है। कवर्ट, ठीक है, अगेन छुपा के रखना है। फर्टिव, ठीक है, कॉन्फिडेंस, कॉन्फिडेंशियल, ठीक है, और हिडन, प्राइवेट, ये सब वर्ड जो है ना, ये सब क्या है, गुप्त हैं। यहाँ पे कॉन्फिडेंशियल जो वर्ड है ना, इसको थोड़ा सा आप हटा सकते हैं, ये कैसे आ गया ये नहीं समझ में आया, ठीक है, तो इसको हटा के रखिएगा। तो बाकी सब जो है वो क्लैंडेस्टाइन के क्या है, synonyms हैं। Antonyms क्या होगा भैया, तो भैया पब्लिक मतलब जो सबको पता चले, ओपन सबको पता रहे, अनक्लासिफाइड सबको क्लियर रहे, ठीक है, क्लियर, ऑब्वियस, ठीक है, एक्नॉलेज। तो ये जो वर्ड है ना क्लैंडेस्टाइन के क्या है, Antonyms है, ठीक है। तो ये आप लोग को क्या करना है, ध्यान रख करके देवियों सज्जनों चलना है, ठीक है। आगे चलते हैं, आगे हम बात करते हैं स्टार्टल। स्टार्टल मतलब क्या होता है, चौंकना। स्टार्टल मतलब क्या होता है, चौंकना। चौंकना मतलब क्या होता है भैया, चौंकना मतलब होता है आपका अचानक अपन नहीं कोई चीज में चौंक जाते, उसको बोलते हैं। तो इसका synonyms क्या होगा, एस्टॉन्ड, ठीक है, फ्लेबर गास्टेड, ठीक है, सॉक्ड, पजल्ड, ठीक है, सरप्राइज्ड, कंफ्यूज्ड, बफेल, ठीक है, परप्लेक्सेड, अलार्म्ड। तो ये जो वर्ड है स्टार्टेड के क्या है, synonyms हैं। Antonyms क्या होगा भैया, तो स्टील, ठीक है, स्टील, इंस्पाइन, इंस्पायर, ठीक है, अश्योर, कंफर्ट, चीयर, एंकरेज। तो ये सब वर्ड क्या हो जाएंगे आपके, ये पॉजिटिव वर्ड है एक्चुअली, तो है ना, ये आपके Antonyms होंगे स्टार्टल के, ठीक है। आगे चलते हैं। सर्वाइल मतलब क्या होता है, सर्वाइल मतलब होता है खुशामदी। खुशामदी मतलब क्या, खुश रहना, एकदम बढ़िया मजे में रहना, आनंद में रहना, जैसे आप लोग रहते हैं, पढ़ाई लिखाई की कोई चिंता नहीं रहती, बस खुशामदीद रहते हैं, एकदम मजे में रहते हैं, ठीक है, उसको बोलते हैं। तो यहाँ पे सर्वाइल मतलब क्या हुआ, खुशामदी मतलब आपका क्या हुआ, फॉनिंग, ठीक है, ऑब्सेक्यूसिस, ठीक है, ऑब्सेक्यूस, ठीक है, साइकोफेंटिक, ठीक है, सबसर्विएंट, ठीक है। तो ये क्या हुआ, सर्वाइल के क्या हुआ, synonyms हुए। Antonyms क्या होगा, तो हाउटी, एरोगेंट, सुपेरियर, ये जो वर्ड है ना, ये Antonyms हो गए, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट चलते हैं, नेक्स्ट वर्ड जो है आपका गेल। गेल मतलब क्या होता है? गेल मतलब होता है आप कह सकते हैं आंधी। आंधी मतलब समझते हैं आंधी, जो खूब तेज से हवा आती है, आंधी। तो स्टॉर्म, स्टॉर्म मतलब भी आंधी तूफान होता है। टेम्पेस्ट मतलब भी आपका क्या होता है, जोर का बवंडर तूफान। स्क्वायरल, हरिकेन, हरिकेन अमेरिका में चलता है, बहुत बड़ा तूफान होता है। टेम्पेस्ट भी अमेरिका का ही तूफान होता है। टर्नेडो भी अमेरिका का ही तूफान होता है। सबसे जो तेज तूफान आता है ना वो टर्नेडो ही है, ठीक है, अमेरिका में। साइक्लोन, ठीक है, टाइफून, ठीक है, और वर वर्ल्ड विल्ड, तो ये जो है ना ये सब क्या है, इनका मतलब क्या होता है, तूफान आंधी होता है, ठीक है, जोरदार आंधी। अब यहाँ पे क्या देखिए, अब ये तेज हवा हुई, अब ये धीमी हवा क्या हुई, ब्रीज, हल्की हल्की मंद मंद खुशबू लिए हुए जो हवा होती है उसको बोलते हैं ब्रीज, ठीक है। स्टिलनेस, क्वाइट, चिल, ये जो वर्ड है ना ये सब क्या है, आंधी के Antonyms है देवी सज्जनों। अगर आप भी REWA INSTITUTE से जुड़ना चाहते हैं, तैयारी करना चाहते हैं, तो ये नंबर है, इस पे आप संपर्क कर सकते हैं। साथ में आप हमारे ऐप REWA INSTITUTE को डाउनलोड करके अपनी स्टडी पढ़ सकते हैं, ठीक है, अपनी स्टडी अच्छी तैयारी कर सकते हैं, ठीक है। तो डियर स्टूडेंट्स, हम बात करेंगे इस सिनिस्टर। सिनिस्टर मतलब क्या होता है? सिनिस्टर मतलब होता है अशुभ। सिनिस्टर मतलब क्या होता है? अशुभ। कैसे अशुभ भैया? तो ये होता है मेनेंसिंग, ठीक है, और बेलफुल है ना, एरी, ठीक है, अलार्मिंग, एबिल लुकिंग, ओमिनियस, ठीक है, थ्रीटनिंग, ठीक है, फॉरबिडिंग या फ्राइटनिंग। तो ये जो वर्ड है ना ये सब सिनिस्टर के क्या हैं, Synonyms हैं, ठीक है। तो Synonyms क्या हुआ भैया आपका, menacing, baleful, eerie, alarming, evil looking, ominous, ठीक है, थ्रीटनिंग, फॉरबिडिंग या फ्राइटनिंग, ये सब सिनिस्टर के मतलब Synonyms हुए। तो Antonyms क्या होगा भैया? तो Antonyms होगा शुभ शुभ, ठीक है, जैसे बिनाइन, ठीक है, favourable, sorry favourable, hopeful, bright, hopeful, ठीक है, होपफुल दो बार आ गया, गोल्डन। तो ये जो वर्ड है ना ये सिनिस्टर के क्या है, Antonyms हैं। नेक्स्ट वर्ड हमारा क्या है, रिप्रीमेंड, ठीक है। रिप्रीमेंड मतलब क्या होता है, फटकार लगाना, जोरदार फटकार लगाना, ठीक है। तो फटकार कैसे लगाएंगे, एडमोनिस, ये Synonyms है, कैस्टिगेट, ठीक है, लैम्बेस्ट, क्रिटिसाइज, है ना, बिगिंग, ठीक है, रेमॉन्स्ट्रेशन, रोस्टिंग, कैनिंग, ब्लॉकिंग, ठीक है, ड्रेसिंग रूम, माउथफुल। अब ये जो वर्ड है ना, ध्यान रखिएगा, ये जो वर्ड है ये सब एंटोनिम Synonyms हैं, ठीक है। अब इसमें जो ऐसे वर्ड होते हैं ना जैसे एडमोनिस है ना, जो कभी आपने कभी पढ़ा ना हो, सुना ना हो, ऐसे ही वर्ड आपके परीक्षा में आएंगे। पूछा जाएगा रेप्रीमेंड मतलब होता क्या है, और आपसे पूछ लेगा ये वर्ड, ये वर्ड, ये वर्ड, ऐसे वर्ड। अब ये नहीं पूछा, आप सोचेंगे कि रोस्टिंग पूछ ले आपसे, क्रिटिसाइज पूछ ले, कैनिंग पूछ ले, तो ये जो पुराने वर्ड हैं वो नहीं पूछते, नए वर्ड पूछते हैं, ठीक है।
प्रेज, प्रेज मतलब क्या होता है? प्रशंसा करना, ऑनर, ब्लेसिंग, ठीक है, कमांड, कमांडेशन, ठीक है, इंडोर्समेंट, ठीक है, ट्रिब्यूट, ठीक है, सिटेशन, ये जो वर्ड है ना ये सब आपके Antonyms हो गए रिप्रीमेंड के, ठीक है। फिर नेक्स्ट वर्ड हमारा है टिफ। टिफ मतलब क्या होता है? टिफ मतलब होता है भैया मन का मुटाव। मन का मुटाव समझते हैं? कभी कभी मन मुटाव मतलब हो जाता है कि अपन किसी से आ, बोल नहीं पाते अच्छे से, है ना, कोई चीज़ अपन को समझ में नहीं आती उसकी, तो अपन फिर उससे बोलना बंद कर देते हैं, तो मन मुटाव। तो इसका मतलब हुआ एफ्रे, इशू, ठीक है, क्वेरल, ठीक है, कंटेंट, कंटेशन, ठीक है, कंटेंशन, ठीक है, डिस्प्यूटेशन, कंफ्लिक्ट, ब्रोइल, आर्गुमेंट, ये सब टिफ के क्या हैं? Synonyms हैं, ठीक है। Antonyms क्या होगा? तो get along, concur, accept, agree, assent, तो ये जो वर्ड हैं ये आपके क्या होंगे? टिफ के Antonyms होंगे, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है, Synonyms आपके ये हुए, Antonyms आपके ये हुए, ठीक है। इंडोलेंट, इंडोलेंट मतलब क्या होता है? इंडोलेंट मतलब होता है आलसी। आलसी कैसा भैया? तो आलसी मतलब लेकला, लेकाडेसिकल, लेकाडेसिकल मतलब देखिए आलसी मतलब इंडोलेंट मतलब आलसी, जो कोई भी काम करने पे आलस कर जाए, ठीक है। लेकाडेसिकल मतलब जो आराम ही करता रहे, उठे ही ना, ठीक है, मतलब जिसके अंदर कमी हो काम करने की। लेजी मतलब वही आलसी। टॉर्पिड मतलब आराम से लेटा हुआ, ठीक है। स्लगिश, ठीक है, लेथार्जिक, स्लोथ, ये सब वर्ड क्या होते हैं? आलसी के होते हैं, आरामदायक जो व्यक्ति होते हैं। इंडिफरेंट, केयरलेस, रिलैक्स्ड, लेजियरली, ठीक है, अन अनएंथुसिस्टिक, तो ये जो वर्ड हैं ये सब क्या हैं? आपके आलसी के Synonyms हैं। Antonyms क्या होगा भैया? तो जीलस, ठीक है, जीलस मतलब उत्साही, ठीक है, एम्बिशियस, एम्बिशियस मतलब जो अपने उद्देश्य के प्रति एकदम सजग रहे, एक्टिव, इंडस्ट्रियस मतलब मेहनती, डिलिजेंट है ना, एनर्जेटिक, तो ये सब क्या है? इंडोलेंट के Antonyms हैं, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है। फिर एक वर्ड है आपका थ्रियम्फेंट। थ्रिम्फेंट मतलब होता है विजेता, जो मेहनत करके जीतता है किसी चीज को, उसे बोलते हैं थ्रिम्फेंट, ठीक है, थ्रिम्फेंट। तो यहाँ पे आपका जो इसका Synonyms होगा वो होगा विक्टोरियस, ठीक है, सक्सेसफुल, बीनिंग, एफ्लुएंट, तो ये सब इसके Synonyms. Antonyms क्या होगा? अनसक्सेसफुल, डिफीटेड, लूज, फेल्ड, ये सब वर्ड जो है थ्रिम्फेंट के क्या होंगे? Antonyms होंगे, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखना है देवियों सज्जनों। आगे चलते हैं और भी चीजों को हम देखते हैं। नेक्स्ट वर्ड है हमारा सेलुब्रियस, ठीक है, सेलुब्रियस। सेलुब्रियस मतलब क्या होता है? जो स्वास्थ्य के लिए अच्छा हो, स्वास्थ्यप्रद हो, ठीक है, मतलब ये पॉजिटिव वर्ड है, अच्छा वर्ड है, ठीक है। तो मैं आप लोग को बता दूं कि इसमें आप लोग को क्या ध्यान रखना है। सेलुब्रियस में प्लीजेंट, ठीक है, प्लीजेंट मतलब भी अच्छा जो मन को भाए, वेल्दी, ठीक है, हेल्दी, ठीक है, बेनिफिशियल, नाइस, लग्जरियस, तो ये जो वर्ड है ना ये सब आपके पॉजिटिव वर्ड हैं। अब इसका जो Antonyms होगा वो उल्टा होगा, ठीक है, मतलब Antonyms कैसा होगा?
जो निगेटिव वर्ड होगा, जैसे टॉक्सिक जो हानिकारक हो, ठीक है, हार्मफुल हो, पॉइजनस हो, इन इन्फेक्टियस हो, जो इन्फेक्शन फैलाए, तो ऐसे को हम कह सकते हैं सब सेलेब्रियस सेलेब्रियस का एंटोनिम्स, ठीक है। तो ये चीज आपको ध्यान रखनी है। आगे चलते हैं, इन सब वर्ड को आपको मैं बता दूं, सबको आपको नोट करना है, जितनी भी क्लासें हुई हैं लगभग 11-12, उनको नोट करके आपको पढ़ना है, ठीक है। और जब आप पढ़ लेंगे ना तो उसके बाद मैं आपको एक टेस्ट पेपर सॉल्व कराऊंगा जो आपका इसके इसका रहेगा, ठीक है। तो वो आपको बहुत इफेक्ट, बहुत आपका इफेक्टिव रहेगा वो, ठीक है। पैशनेट का क्या होगा, देखिए फर, फर्वेंट मतलब क्या होता है, फर्वेंट मतलब होता है उत्सुक, किसी कार्य को करने के लिए बहुत ज्यादा उत्सुक आदमी, ठीक है। तो पैशनेट जो अपने पैशन को बहुत माने, सिंसियर हो, है ना, स्पिरिटेड हो, ठीक है, हार्टफेल्ट हो, इमोशनल हो, किरीड हो, अर्डेंट हो, है ना, कमिटेड हो, कीन हो, ठीक है, कीन मतलब भी अपने आ, मतलब कार्य के प्रति सजग, ठीक है, डेडिकेटेड हो, तो ये सब फर्वेंट के क्या है, synonyms है। अब इसमें से बहुत सारे आप लोग वर्ड जो है ऑलरेडी जानते होंगे, इसमें आपको ध्यान क्या रखना है, देखिए अर्डेंट, ठीक है, ऐसे वर्ड जो आप लोग को कम देखने को मिलते हैं, ठीक है, स्पिरिटेड, ठीक है, हार्टफेल्ट, तो ये जो वर्ड है ना इनको आपको ध्यान रख के चलना है, ठीक है। एंटोनिम्स क्या होगा फर्वेंट का, तो आपका हो जाएगा इमोशनलेस, ठीक है, जिसके अंदर कोई इमोशन ही ना हो, ठीक है, इम्पेसिव हो, ठीक है, मतलब कोई भी अपने काम को लेकर के एकदम वो हो, जैसे आपकी क्लास 7 बजे से है, वो बोल दे कि आज पढ़ाएंगे नहीं, आज 8 बजे से पढ़ा दें, ऐसा। फ्रिजिड, ठीक है, बिटर, आर्कटिक, ठीक है, फ्रोजन, स्नैपी, चिल, ये सब वर्ड फर्डेंट के क्या हैं, Antonyms हैं। तो यहाँ पे भैया बेने बेनेडिक्शन की बात करते हैं, आशीर्वाद की बात करते हैं, तो आशीर्वाद क्या हुआ, बेनिसन, बेनिसन, बेनेडिक्शन का synonyms क्या हुआ, बेनिसन। तो बून, ठीक है, बून मतलब भी आशीर्वाद वरदान, बेनोवेलेंस मतलब भी आशीर्वाद वरदान, लाभदायक, ब्लेसिंग मतलब आशीर्वाद, डीड, चैरिटी, फेवर, इंटेलिजेंस, सकर, ठीक है, फिलेंथ्रोपी, ये सब वर्ड जो है ना ये बेनेडिक्शन के क्या हैं, synonyms हैं। तो एंटोनिम्स क्या होंगे भैया, तो एंटोनिम्स क्या होगा, कर्स मतलब अभिशाप, मेलेडिक्शन मतलब अभिशाप, ठीक है, और एना एनाथेमा, ठीक है, डिसएडवांटेज, बैन प्लग, ये सब जो है आपके निगेटिव वर्ड हैं जो बेनेडिक्शन के क्या है, Antonyms होंगे, ठीक है। स्लब्रियस मैंने आपको अभी बता दिया है ऊपर, ठीक है। <clears throat> बैपिड मतलब क्या होता है, बैपिड मतलब होता है बेस्वाद, नीरस, ठीक है, जैसा खाना जैसे आप खाएं और फिर आप अला अचार मांगने लगे, सलाद मांगने लगे, मतलब इसका ये है कि सब भैया सब्जी में आज स्वाद नहीं है, ठीक है। तो बैपिड, बैपिड मतलब बेस्वाद, नीरस, ठीक है। तो डिजायरलेस, पैशनलेस, ठीक है, ईगरनेस, ठीक है, एनएस अनएथुएसिस्टिक, ठीक है, तो ये बैबिड के क्या है, synonyms हैं। एंटोनिम्स क्या होगा भैया, वंडरफुल, ठीक है, मतलब बहुत अच्छा, अमेजिंग, अट्रैक्टिव, अट्रैक्टिंग, तो ये सब जो वर्ड हैं ये आपके Antonyms हो जाएंगे, ये आपके synonyms हो जाएंगे, ठीक है। प्रिकेरियस मतलब क्या होता है, प्रिकेरियस मतलब होता है अनिश्चित, ठीक है, प्रिकेरियस मतलब होता है अनिश्चित। अब कैसे अनिश्चित भैया, कोई भी चीज अनिश्चित, जैसे हजार्डस, क्रिटिकल, अनसेफ, अनसर्टेन, तो ये सब क्या है, अनिश्चित हैं, है ना। क्रिटिकल कोई चीज बेकार है, कठिन है, अनसेफ है, ठीक है, अनसर्टेन है, अनिश्चित है, अनसर्टेन मतलब अनिश्चित ही होता है, ठीक है। तो ये सब वर्ड आपको ध्यान रखना है। प्रिकेरियस के synonyms ये हो गए। Antonyms क्या होंगे भैया, तो good, safe, beneficial, non hazardous, ठीक है, तो ये सब हो जाएंगे, ठीक है। तो मैं हूं गौरव दुबे, जो आप लोग को इंग्लिश ट्रेन करता हूं, ठीक है। आप लोग को अगर और अच्छे से पूरी ग्रामर पढ़नी है, ग्रामर के बहुत सारे क्वेश्चन सॉल्व करने हैं, ग्रामर की टेस्ट सीरीज ज्वाइन करनी है, English PGT mains की तैयारी कर रहे हैं, ठीक है, तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। एकलव्य शिक्षक पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो आप हमसे जुड़ सकते हैं। जुड़ना कैसे है भैया, जुड़ना है आपको REWA institute app download करके और जुड़ सकते हैं आप, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में। Thank you for watching dear student, और thank you, thank you all of you. और बढ़िया से तैयारी करते रहिए, पढ़ते रहिए, आप लोग का निश्चित तौर पे सिलेक्शन होगा, लेकिन मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत कैसे, अब ये पूरे टॉपिक को बढ़िया से पढ़िए, बढ़िया से नोट डाउन कीजिए, synonyms अलग लिखिए, Antonyms अलग लिखिए और बढ़िया से पढ़ डालिए पूरा। और जब पढ़ डालेंगे निश्चित तौर पे आपका सिलेक्शन हो, होगा, होगा, होगा। और ये आप ध्यान रखिएगा, synonyms antonyms मतलब पांच से सात क्वेश्चन, ठीक है, आपके परीक्षा में। मिलते हैं नेक्स्ट सेशन पे। Thank you for watching.